जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं the army boy YouTube channel. तो आज हम डिस्कस करेंगे Ram Singh Yadav की बुक का प्रैक्टिस सेट नंबर सिक्स, जो कि आपके आने वाले इंडियन आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहेंगे। पचास क्वेश्चन हम डिस्कस करेंगे, जिसमें से आपका जो टारगेट रहेगा चालीस क्वेश्चन का आपका टारगेट रहेगा और साथ में आपको मॉक टेस्ट भी जरूर लगाना है। आपको देख लेना आपको कितने क्वेश्चन इसमें आते हैं और एग्जाम से रिलेटेड आपका कोई भी प्रश्न रहता है तो आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं। और सभी के सभी प्रश्न जो है आपके स्पेशली जीडी और ट्रेडमैन के लिए सभी प्रश्न जो है बहुत ही महत्वपूर्ण रहेंगे। बिना टाइम इसमें सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। भाग ए में हमारा आता है सामान्य ज्ञान जीके के पहला क्वेश्चन हमारा आता है सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? जो सबसे गर्म ग्रह है वो आपका कौन सा है? शुक्र। शुक्र जो है ये आपका सबसे गर्म ग्रह है। फिर क्वेश्चन आपके आता है पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह कौन सा है? तो शुक्र जो है ये पृथ्वी के सबसे नजदीक ग्रह है। सुबह का तारा किस तारा किस ग्रह को कहा जाता है? तो सुबह का तारा आपका शुक्र को कहा जाता है। सांझ का तारा किसे कहा जाता है? शुक्र को सांझ का तारा भी कहा जाता है। सौंदर्य का देवता किसे कहा जाता है? सौंदर्य का देवता आपका शुक्र को कहा जाता है। चमकीला ग्रह शुक्र को कहा जाता है आपका। पृथ्वी की बहन, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पृथ्वी की बहन किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी की बहन जो है ये आपका किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। और एक और क्वेश्चन आता है पृथ्वी का जुड़वा किसे कहा जाता है? तो पृथ्वी का जुड़वा जो है आपको शुक्र को कहा जाता है। और इतने सारे क्वेश्चन जो है आपके ओनली शुक्र ग्रह से पूछे जाते हैं। फिर क्वेश्चन आता है सूर्य के नजदीक ग्रह कौन सा है? तो सूर्य के नजदीक जो है आपका कौन सा ग्रह है? उपग्रह। बुध जो है वो सूर्य से नजदीक ग्रह है। फिर क्वेश्चन आता है किस ग्रह का कोई भी उपग्रह नहीं है? बुध और शुक्र का। बुध और शुक्र का कोई भी ग्रह नहीं है, जीरो ग्रह। फिर क्वेश्चन आता है सबसे ज्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं? ठीक है, सबसे ज्यादा उपग्रह किस ग्रह के हैं? तो बृहस्पति। बृहस्पति के सबसे ज्यादा उपग्रह हैं उनसठ, मेरे ख्याल से उनसठ जो है बृहस्पति के सबसे ज्यादा उपग्रह। फिर क्वेश्चन आता है सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? बृहस्पति जो है ये सबसे बड़ा ग्रह है। मंगल से आपका क्वेश्चन आता है सबसे बड़ा लाल ग्रह कौन सा है? सबसे बड़ा लाल ग्रह कौन सा है? तो मंगल जो है वो सबसे बड़ा लाल ग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है प्रथम महिला एयर मार्शल कौन थी? तो भारत की प्रथम महिला एयर मार्शल जो थी वो पद्मावती बंदोपाध्याय। पद्मावती बंदोपाध्याय जो थी ये भारत की प्रथम एयर मार्शल थी। क्वेश्चन आपका आता है भारत के प्रथम फील्ड मार्शल कौन थे? तो भारत के प्रथम फील्ड मार्शल जो थे वो मानिक शाह थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, सुंदरवन किसके लिए प्रसिद्ध है? सुंदरवन वन्य जीव जो है ये आपका किसके लिए प्रसिद्ध है? बाघ के लिए प्रसिद्ध है। क्वेश्चन आपके लिए आता है, सुंदरवन वन्य जीव जो है ये किस राज्य में पड़ता है? जल्दी से इसका सही आंसर बताइए। क्वेश्चन आता है, यूएनओ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो संयुक्त राष्ट्र संघ का जो मुख्यालय पड़ता है वो आपका कहाँ पड़ता है? न्यूयॉर्क यूएसए में इसका मुख्यालय पड़ता है यूएनओ। क्वेश्चन आता है, यूएनओ की स्थापना कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को यूएनओ की जो है वो स्थापना हुई थी। क्वेश्चन आपका आता है, वर्तमान में यूएनओ के कितने सदस्य हैं? एक सौ तिरानवे इसके सदस्य हैं और भारत जो है अस्थायी सदस्य है इसका। फिर क्वेश्चन आपका आता है, इसकी भाषाएं कितनी है? तो इसकी भाषाएं जो वो छह भाषाएं और इसकी कार्यकारी, ठीक है, जिसमें इनका काम किया जाता है वो दो भाषाएं। कौन कौन सी दो भाषाएं? इंग्लिश और फ्रेंच, ठीक है। इंग्लिश और फ्रेंच जो है यूएनओ में इन दो भाषाओं में काम किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, चंद्रमा पृथ्वी पर कितने दिनों में चक्कर पूरा करता है? यहाँ पर बात हो रही है, ये हमारा चंद्रमा, माफ करें पृथ्वी है और ये हमारा चंद्रमा है। ये पृथ्वी का पूरा चक्कर कितने दिनों में काटता है? तो 28 दिनों में ये पूरा चक्कर काटता है। और पृथ्वी जो है अपने घूर्णन पर घूमती है, ठीक है। अब पृथ्वी जो है अपने घूर्णन पर घूमती है और एक चक्कर जो है वो 24 घंटे का होता है। पृथ्वी का एक चक्कर जो है 24 घंटे का होता है और इस तरह जो है वो 365 दिन लगा देती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता थी, सिंधु सभ्यता जो थी ये कैसी सभ्यता थी? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, सिंधु सभ्यता जो थी वो शहरी सभ्यता थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, सबसे अधिक गन्ना उत्पादन राज्य कौन सा है? तो सबसे अधिक भारत में जो गन्ने का उत्पादन करता है वो आपका उत्तर प्रदेश यानी यूपी है। और गन्ने का उत्पादन करता है तो चीनी का भी सबसे ज्यादा उत्पादन करता होगा, तो इसलिए भारत का चीनी का कटोरा किसे कहा जाता है? उत्तर प्रदेश को चीनी का कटोरा कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, सबसे अधिक साक्षरता किस राज्य में है? सबसे अधिक साक्षरता जो है भारत में केरल राज्य में है। कितनी परसेंट है आप जल्दी से बता दो, ठीक है। सेवेंटी परसेंट कुछ है, एटी परसेंट कुछ है, या कितनी है, जल्दी से कमेंट करके बताओ। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, राज्य में विधानसभा को कौन भंग कर सकता है? तो राज्य में जो विधानसभा होती है उसे राज्यपाल जो है वो भंग कर सकता है। क्वेश्चन आपका आता है, संसद के किस सदन को कोई भी भंग नहीं कर सकता? तो राज्यसभा जो होती है, ठीक है, राज्यसभा जो होती है यह एक स्थायी सदस्य होता है जिसे कभी भी भंग नहीं किया जा सकता, ठीक है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, राज्यसभा को कभी भी भंग नहीं किया जा सकता। अब आपके लिए क्वेश्चन आता है, लोकसभा को कौन भंग कर सकता है, ठीक है, लोकसभा को कौन भंग कर सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर दस है, भारत की सबसे लंबी सीमा किस देश के साथ लगती है? तो भारत की सीमा जो है वो सबसे ज्यादा बांग्लादेश के साथ लगती है और बांग्लादेश जो है वो त्रिपुरा को अपने तीनों तरफ से घेरता है। क्वेश्चन आता है, कौन सा राज्य जो है वो बांग्लादेश से तीनों तरफ से घिरा हुआ है? तो त्रिपुरा जो है यह तीनों तरफ से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। क्वेश्चन आता है, भारत की सबसे कम सीमा किस देश के साथ लगती है? तो अफगानिस्तान के साथ, ठीक है, अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा भारत की लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? कोलकाता जो है किस नदी के किनारे स्थित है? ये आपकी हुगली नदी के किनारे स्थित है। फिर क्वेश्चन आता है, गोमती नदी के किनारे कौन सा शहर पड़ता है? तो सबसे इंपॉर्टेंट आपका आता है लखनऊ। लखनऊ जो है किस नदी के किनारे है? ये आपकी गोमती नदी के किनारे है और एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। और जौनपुर जो है, जौनपुर जो है किस नदी के किनारे है? जौनपुर आपका गोमती नदी के किनारे स्थित है। फिर आता है सरयू, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अयोध्या जो है, ठीक है, अयोध्या जो है किस नदी के किनारे स्थित है? अयोध्या जो है आपका सरयू नदी के किनारे स्थित है। और गोदावरी आपकी मोस्ट इंपॉर्टेंट आता है। नासिक जो है, नासिक के आप बहुत सारे सेंटर जैसे आरटी का सेंटर हो गया, ठीक है, ये क्वेश्चन इसलिए पूछा जाता है, नासिक जो है किस नदी के किनारे स्थित है? नासिक जो है आपका गोदावरी नदी के किनारे स्थित है। क्वेश्चन आपका आता है, पृथ्वी सम्मेलन उन्नीस सौ बानवे में कहाँ शुरू हुआ था? तो पृथ्वी सम्मेलन जो है जो कि उन्नीस सौ बानवे में हुआ था, ये आपका रियो डी जेनेरियो में हुआ था। अब आपके लिए क्वेश्चन आता है, रियो डी जेनेरियो में हाल ही में ओलंपिक कब हुए थे? नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, सिलिकॉन वैली कहाँ है? ठीक है, सिलिकॉन वैली जो है कहाँ स्थित है? तो सिलिकॉन वैली जो है आपकी कहाँ पड़ती है? अमेरिका में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन है? अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक कौन है? सर सैयद मोहम्मद खान, ठीक है, सर सैयद मोहम्मद खान जो है वे अलीगढ़ आंदोलन के संस्थापक हैं। एक और क्वेश्चन आपका आता है, अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना किसने करी थी? उन्नीस सौ बीस में। तो अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय की स्थापना जो है वो सर सैयद अहमद खान ने करी थी या मोहम्मद खान ने करी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, बांग्लादेश की स्थापना कब हुई थी या फिर बांग्लादेश जो है वो आज़ाद कब हुआ था? उन्नीस सौ इकहत्तर में जो है बांग्लादेश आज़ाद हुआ था और उन्नीस सौ इकसठ में आपका अर्जुन अवार्ड शुरू हुआ था और पुर्तगालियों से हमने गोवा को आज़ाद करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, जनरल साइंस का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है, ऐसी कौन सी धातु है जिसे चाकू से काटा जा सकता है? तो सोडियम जो है इसे चाकू से काटा जा सकता है और इसे किस में रखा जाता है? इसे कैरोसिन के तेल में रखा जाता है। फिर क्वेश्चन आता है कि पृथ्वी की भूर पर भूपर्पट्टी पर सर्वाधिक कौन सी धातु पाई जाती है? तो पृथ्वी की भूपर्पट्टी पर जो सर्वाधिक धातु पाई जाती है वो आपकी एल्यूमिनियम होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर सत्रह है, चिकनगुनिया किस परजीवी के काटने से होता है? चिकनगुनिया जो होता है ये प्रोटोजोआ द्वारा होता है, यानी परजीवी द्वारा होता है। और किसके द्वारा होता है? ये आपका मॉस्किटो, ठीक है, मॉस्किटो के कारण होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, किस रसायन को पूर्णतः प्रतिबंध कर दिया गया, यानी पूरी तरह बंद कर दिया गया है? क्लोरोरोडेन, ठीक है, क्लोरोरोडेन जो है इसे पूरी तरह प्रतिबंध कर दिया गया है, ठीक है, ये जहरीली होगा कुछ या फिर इसमें कुछ गड़बड़ होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, अनाज की फफूंद को दूर करने की सर्वोत्तम विधि है, यानी अनाज जैसे गेहूं हो गया, मक्की होगी, उससे फफूंद लगी होती है, उसे किस विधि द्वारा दूर किया जाता है? उसे प्रापायोनिक विधि द्वारा जो है वो दूर किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कोलेरा हैजा किसके कारण होता है? ठीक है, कोलेरा हैजा जो होता है ये किसके द्वारा होता है? ये फिर सीधा क्वेश्चन आता है, हैजा जो है किसके द्वारा होता है? ये आपका विब्रियो कोलेरा के कारण होता है और इम्पोर्टेड क्वेश्चन है। स्वाइन फ्लू, ठीक है, स्वाइन जो है स्वाइन फ्लू ये आपका वायरस के कारण होता है। चिकन का मुझे होती नहीं, बैक्टीरिया एक प्रकार का, ठीक है, बैक्टीरिया होता है जिससे द्वारा बीमारियां होती है, जिसे जैसे टीबी हो गया और बीमारी होती है जो बैक्टीरिया द्वारा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, हाइड्रोजन का यौगिक सूत्र है। हाइड्रोजन जो होती है वो पीरियोडिक टेबल में नंबर एक पर होती है और इसका सूत्र होता है एच टू, ठीक है, और ऑक्सीजन का सूत्र जो है ये आपका होता है ओ टू, माफ करें ओ टू, और आपका ओजोन का सूत्र जो होता है ओ थ्री होता है, ठीक है, ओ टू और ओ थ्री इंपॉर्टेंट है ये भी। फिर आपका आता है नाइट्रोजन का जो सूत्र होता है वो आपका एन टू होता है, और कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड जो होती है सी ओ टू, सी ओ टू इसका सूत्र होता है। तो सभी आपको बता दिए, एक क्वेश्चन यहाँ से देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, जहरीली गैस है, जहरीली गैस कौन सी है? सल्फर डाइऑक्साइड, ठीक है, सल्फर डाइऑक्साइड जो है एक जहरीली गैस होती है, या फिर आपको ऑप्शन में ही सभी जहरीली गैस होती है। फिर क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सी प्रमुख बहुत सारी या फिर प्रमुख जहरीली गैस है? तो कार्बन मोनोऑक्साइड, ठीक है, कार्बन मोनोऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड और एक दो आपको और दे देंगे, ये सभी जो है जहरीली गैस है, पर कार्बन मोनोऑक्साइड जो होती है सबसे जहरीली गैस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, पीलिया शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? पीलिया जो है किस शरीर को प्रभावित करता है? हमारे यकृत को प्रभावित करता है। क्वेश्चन आपके लिए आता है, पीलिया जो है किसके द्वारा होता है? बैक्टीरिया या फिर वायरस द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र है। हाइड्रोक्लोरिक का अम्ल का सूत्र क्या होता है? H C L. H C L जो है ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सूत्र होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, कंकाल की आयु का पता किस विधि से लगाया जाता है? तो जो कंकाल होता है उसकी आयु जो है किसके द्वारा पता लगाई जाती है? कार्बन डेटिंग विधि द्वारा, ठीक है। कार्बन डेटिंग मेथड द्वारा जो है कंकाल की आयु पता लगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, तरंग दैर्ध्य की एसआई इकाई क्या है? तरंग दैर्ध्य की एसआई इकाई है आपकी क्या है? मीटर। ऑप्शन नंबर बी सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कोल गैस किसका मिश्रण है? जो कोल गैस जो होती है किसका मिश्रण होती है? ये आपका सीओ का मिश्रण होती है, ठीक है, सीओ का ये मिश्रण होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, इनमें से कौन सा मिश्रण है? ठीक है, आपको बताना है कौन सा मिश्रण है। पानी की वर्षा, ठीक है, वर्षा का पानी, माफ करें, वर्षा का पानी जो होता है ये एक मिश्रण नहीं होता, ठीक है, ये एक मिश्रण नहीं होता। और समुद्र का पानी जो होता है बहुत सारे लवणों का मिश्रण होता है, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए और बी में थोड़ा डाउट हो सकता है, क्योंकि समुद्र का पानी जो होता है बहुत सारे लवणों का मिश्रण होता है और वर्षा का पानी जो होता है एक शुद्ध जल होता है, ठीक है, शुद्ध जल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सबसे कम तरंगदैर्ध्य होता है बैंगनी रंग का, ठीक है, बैंगनी रंग का जो सबसे कम तरंगदैर्ध्य होता है और लाल रंग का सबसे अधिक तरंगदैर्ध्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, सबसे ज्यादा वेदन क्षमता होती है। सबसे ज्यादा वेदन क्षमता जो होती है किसमें होती है? गामा किरणों में सबसे ज्यादा वेदन क्षमता। रीजनिंग का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन आपको दिया हुआ है चार, सात, ग्यारह, सोलह और बाईस। नेक्स्ट आपको ज्ञात करना है। सिंपल सा, ज्यादा आपको कुछ नहीं करना है, सीधा है चार, चार प्लस तीन सात हो गया, सात प्लस चार ग्यारह होते हैं, ठीक है, और ग्यारह प्लस पाँच, ठीक है, ग्यारह प्लस पाँच कितने होते हैं? सोलह होते हैं। फिर सोलह प्लस छः आपको करने हैं, कितने होते हैं? बाईस। और बाईस के बाद कितना आएगा? यहाँ तीन थे, चार, पाँच, छः, और नेक्स्ट कितना आएगा? बाईस प्लस सात, बाईस प्लस सात कितने होते हैं? उनतीस। उनतीस जो है आपका सही आंसर आएगा, ठीक है। तीन में चार में तीन प्लस होंगे, फिर आपके सात में चार, चार होंगे, ग्यारह में आपके पाँच होंगे, फिर आपके छः होंगे, फिर आपके सात होंगे, इस तरह आपका चलेगा। नेक्स्ट आपका वर्षा जो है, ठीक है, वर्षा जो है आपकी छतरी से संबंधित है। धूप जो है किससे संबंधित होगी? छाया, चश्मा, कूलर या फिर रोशनी, ठीक है, रोशनी से संबंधित नहीं हो सकता, ठीक है। वर्षा हो रही है तो छाता उसने लिया, ठीक है, प्रोटेक्शन अपनी करी। छाया हो ही नहीं सकती, ठीक है, धूप में छाया होगी पर ये इससे संबंधित बन नहीं रहा। कूलर हम धूप में लगा ही नहीं सकते, ठीक है, कूलर जो है हम धूप में लगा ही नहीं सकते।
फिर नेक्स्ट जो ऑप्शन आपका आता है चश्मा, ठीक है, तो चश्मा जो है इसका सही आंसर रहेगा, ठीक है। वर्षा जो है वो छत छतरी से संबंधित है, धूप पे हम चश्मे से बच सकते हैं। बाकी बाकी आपका डिपेंड करता है आपका क्या आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, ये आपकी कोडिंग दी हुआ है, इसकी कोडिंग जो है ये है, इसकी कोडिंग आपको ज्ञात करनी है, ठीक है। आपको दिया है A U D I T O R I U M. अब इसको जो है आप सीधा उल्टा कर दो, ए जो है लास्ट में ले जाओ, ये आपका लास्ट में आएगा, फिर यू जो है सेकंड लास्ट में आ गया, फिर डी आपका ऐसे आ जाएगा, I T O, ठीक है। ये पूरी की पूरी जो है ये उल्टी कर दी है, ठीक है। एम आपने इन्होंने पहले ले लिया, फिर आ यू उससे आगे ले लिया, इस तरह आपका ये चलेगा। यानी एम जो है सबसे लास्ट में आएगा, या फिर सब, सबसे लास्ट से स्टार्ट कर लो, ई आपका सबसे पहले आएगा, फिर आपका एन आएगा, फिर यू आएगा, फिर टी आएगा, फिर आर आएगा, फिर ओ आएगा, फिर आपका ओ के बाद एफ आएगा, एस आएगा, आई आएगा और एम आएगा, ठीक है। ये ऑप्शन नंबर ए में जो है वो सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, बोला हुआ है ये ऑप्शन जो है, ठीक है, ये आपको वर्ड दिया हुआ है, इससे कौन सा वर्ड जो है वो नहीं बनता। अब आपको देखना है इस पूरे वर्ड में, ठीक है, आर भी आता है, ए भी है, जी भी है और ई भी है, यानी ए वर्ड जो है नहीं हो सकता। फिर इसमें टी भी है, ई भी है, ए भी है और आर भी है, ये भी वर्ड नहीं हो सकता। फिर इसमें एम भी है, ई भी है, ए भी है और एन भी है, ठीक है, ये वर्ड भी नहीं हो सकता। इसमें ए है, आर है, ए भी है, सी, ठीक है, इस पूरे वर्ल्ड में जो है वो सी कहीं भी नहीं है और इस वर्ल्ड में आपको सी जो है वो देखने को मिल रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा आता है, क्वेश्चन है, मैं पूर्व की ओर मुंह किए हुआ हूं, मैं 100 डिग्री दक्षिण दक्षिण वर्त यानी क्लॉकवाइज घूमता हूं, फिर मैं 145 वामावर्त एंटी क्लॉक दिशा में घूमता हूं, मेरा मुंह जो है वो किस दिशा में होगा। सबसे पहले यहाँ छोटा सा उत्तर ये आपका, ये आपका दक्षिण मान लिया, ये आपका पूर्व आ गया, ये आपका पश्चिम आ गया, ठीक है। अब आपको क्या बोला है, मैं यहाँ खड़ा हूँ, ठीक है, मेरा मुंह किस तरफ है, मेरा मुंह जो है वो पूर्व की तरफ है, यानी इस साइड है, ठीक है, मेरा मुंह जो है इस साइड है। फिर बोलता है मेरा मुंह इस साइड है, मैं कितनी डिग्री घूमता हूँ, मैं जो है सौ डिग्री घूमता हूँ। तो यहाँ आपका दक्षिण आता है, ठीक है, यहाँ दक्षिण आता है और ये कितने का कोण होता है, ये नब्बे का कोण होता है, और नब्बे के बाद कितना आपको लेना है, दस डिग्री का लेना है, ठीक है। इतना आ गया, कितना आ गया, ये पूरा है सौ डिग्री का हो गया। अब ये किस दिशा में है, ये आपके पश्चिम और दक्षिण, ठीक है, पश्चिम और दक्षिण दिशा में ये है। अब बोलता है फिर वह इस तरफ आ गया, ठीक है, इस तरफ आ गया। अब जो वो है कहाँ घूमता है, 145 डिग्री जो है वो एंटी क्लॉक, क्लॉकवाइज ऐसे होता है तो एंटी क्लॉक दूसरी साइड होता है, तो अब जो है वो दूसरी साइड जाएगा, तो यहाँ से दूसरी साइड जाएगा, सो आपका इस तरह का है, ठीक है। पूर्व तक आपका जो है वो सौ डिग्री हो गया। अब आपको कितनी आगे लेना है, 45 डिग्री आपको ऊपर लेना है, तो 45 डिग्री आपका इतना आ गया और इस दिशा पर आप आ गए। तो मेन पॉइंट आपका कहाँ गया, मेन पॉइंट जो है आपका इस दिशा में आया हुआ है।
किस दिशा में? इस दिशा में आपका मेन पॉइंट आया हुआ है। अब पूछता है कि आप कौन सी दिशा में हो, ठीक है। अब आपकी कौन सी दिशा में, यहाँ पर आपका पूर्व था, यहाँ पश्चिम था, यहाँ उत्तर था और यहाँ आपका दक्षिण था। तो अब यहाँ आप जो है इस दिशा में है, ठीक है। ये कौन सी दिशा है? ये आपकी उत्तर पूर्व है, ठीक है, उत्तर पूर्व या पूर्व उत्तर है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, मैथमेटिक्स का हमारा सबसे पहला क्वेश्चन आता है, बस छूटने का समय 2100 बजे है, इसका मतलब क्या होगा? तो ये 2100 नहीं होगा, ऐसे करके होगा, ठीक है, 21 और दो डॉट या अनुपात हम जिसे कहते हैं और दो जीरो। सबसे पहले आपको पता होता है जो हमारा क्लॉक होता है 12, ये 6 हो गया, ये 3 हो रहा, ये 9 हो गया, ठीक है, बीच बीच के दो दो होते हैं। आपको पता होता है जो दोपहर का टाइम होता है 12 बजे का, उसके बाद हमारा 1 बजता है या फिर हम उससे जो है वो 13 मान लेते हैं, यानी ये 13 हो गया, ये 14 हो गया, ये आपका 15 बज गया, ये 16 हो गया, ये 17 हो गया, ठीक है, ये 18 हो गया, ये 19 हो गया और 20 हो गया और ये आपका 21 हो गया। ये 21 जो है आपके वैसे कितने बजते हैं? ये आपके 9 बजते हैं। और ये कब के 9 बजते हैं? ये आपके शाम के 9 बजते हैं, यानी शाम 9 बजे। तो 9 के साथ ए एम लगता है या पी एम लगता है, शाम के साथ पी एम लगता है, ठीक है। पी एम जो है, ठीक है, याद सीधा आपको याद रखना है, पी एम यानी हमारे प्रधानमंत्री जो है, पी एम जो है वो भाषण कब देते हैं? वो हर शाम को भाषण देते हैं। पी एम हर शाम को भाषण देते हैं। तो शाम के कितने बजे? 9 आपके बज गए। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आता है, ये क्वेश्चन आपको फिर से मैं बोलता हूँ इंपॉर्टेंट नहीं है, ये क्वेश्चन आप ना करें तो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 33 आपका आता है, tan theta plus cos theta equal to two, तो थीटा की वैल्यू आपको ज्ञात करनी है। सबसे पहले मैं बता देता हूँ, tan theta plus cos theta जो है वो प्लस दो कैसे होंगे? टेन थीटा, ठीक है, टेन थीटा जो होती है, टेन थीटा या टेन पैंतालीस की वैल्यू जो होती है वो एक होती है, प्लस कोस पैंतालीस या कोट पैंतालीस की जो वैल्यू होती है वो प्लस एक होती है, और प्लस प्लस एक कितने हो गए आपके? दो हो गए। तो यानी आपको ये डायग्राम आपको दिख रहा होगा, ठीक है, जैसे ये आपका नंबर 3 पर आपका 10 आता है, ठीक है, टेन जीरो की वैल्यू जो होती है वो जीरो होती है, टेन थर्टी की वैल्यू जो होती है वो एक बटा अंडर रूट तीन होती है, ठीक है, एक बटा अंडर रूट थ्री है तो ये वैल्यू एक वैल्यू ऐसे कैसे भी नहीं आ सकती, ठीक है, प्लस दो कभी भी नहीं आ सकता, यानी ये भी नहीं हो सकता। फिर आपका आता है टेन थीटा पैंतालीस की वैल्यू, पैंतालीस की वैल्यू ओनली एक होती है, और साठ की आप देख सकते हो अंडर रूट तीन बटा होती है, ठीक है, तो ये भी नहीं आ सकता, और नब्बे तो वैसे ही इन्फिनिटी होता है, तो ऑप्शन नंबर कौन बचा? पैंतालीस डिग्री, टेन पैंतालीस डिग्री, एक आपका ये ऑप्शन बचा। और कोट जो होता है, ठीक है, कोट और टेन, ठीक है, इन दोनों की वैल्यू जो होती है वो सेम होती है, तो कोट 45 डिग्री की जो वैल्यू रहेगी वो कितनी रहेगी, वो भी आपकी एक ही रहेगी।
और इस क्वेश्चन को आप कुछ इस तरह भी समझ सकते हो, ठीक है। Tan theta plus cos theta, tan theta और कॉस थीटा इन दोनों की जो वैल्यू होती है 45 पर एक होती है, तो टेन पैंतालीस और कोट पैंतालीस प्लस एक प्लस एक ये आपके दो हो गए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है पंद्रह बटा पच्चीस आपको सॉल्व करना है, तो तीन से आपका पाँच से कट जाएगा, ठीक है, पाँच तीन तीन पाँच से कट गया, पाँच से पंद्रह और पंच पंच पच्चीस, या तीन बटा पाँच आपका सही आंसर आ गया। सिंपल सा क्वेश्चन था। फिर क्वेश्चन आपका आता है, यदि अट्ठारह पुरुष एक काम को पंद्रह दिन में करते हैं तो साठ पुरुष दुगने काम को कितने दिन में करेंगे? या फॉर्मूला कहाँ लगेगा, M one D one W two upon M two D two W one. Formula देख लो, फिर से मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। यहाँ पर एम आपके आदमी थे, आदमी कितने हैं अठारह, प्लस दिन कितने हैं पंद्रह। फिर क्वेश्चन बोलता है डब्ल्यू टू हमें लेना है, तो साठ पुरुष दुगने काम को, यानी एक काम जो है वो अठारह पुरुष पंद्रह दिन में कर रहे हैं, तो दुगना काम ये दो आ जाएगा, ठीक है, ऊपर आपका दो आ जाएगा, यानी काम जो है वो दुगना हो गया, ये डब्ल्यू टू आपका आ गया। फिर आपको पुरुष दिए हुए हैं, आदमी आपको दिए हुए हैं, और काम आपको कितना है, वर्क जो था आपका एक है, और डी टू आपको दिन आपको ज्ञात करने हैं। पहले आप किसने का करोगे, पंद्रह से आपका कट जाएगा, पंद्रह चौके, ठीक है, पंद्रह चौके साठ होते हैं, दो से आपका कट जाएगा, दो से कटा तो कितना आ गया, दो आ गया, और अठारह बटा दो, अठारह बटा दो काट दोगे, दो से कट जाएगा नौ, ठीक है, तो डी टू कितना आ जाएगा आपका, डी टू जो है आपका दो आ जाएगा। तो डी टू, डी टू यानी दिन कितने, तो साठ व्यक्ति जो है वो कितने दिन में पूरा करेंगे दुगने काम को, नौ दिन में करेंगे। क्वेश्चन नंबर छत्तीस आपका आता है, क्वेश्चन है तीन सौ साठ डिग्री कोण को क्या कहते हैं? तो तीन सौ साठ डिग्री का जो कोण होता है वो किसे क्या कहते हैं, इसे संपूर्ण कोण कहते हैं, ठीक है, संपूर्ण यानी पूरा कोण। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, त्रिभुज कितने प्रकार के होते हैं? त्रिभुज जो होते हैं वो कितने प्रकार के होते हैं? त्रिभुज आपके तीन प्रकार के होते हैं, और ये तीन प्रकार कौन कौन से होते हैं? पहला आपका होता है समकोण त्रिभुज, और समकोण त्रिभुज जो है मैक्सिमम पूछा जाता है। फिर आता है समद्विबाहु, ठीक है, समद्विबाहु समकोण त्रिभुज, या फिर आपका लास्ट जो आपका आता है समबाहु त्रिभुज, ठीक है। पहला आता है समकोण त्रिभुज, दूसरा आता है समद्विबाहु त्रिभुज, और तीसरा आपका आता है समबाहु त्रिभुज। ये तीन प्रकार के त्रिभुज होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है पांच छिहत्तर, तीस, चालीस, पचास, साठ और सत्तर का औसत क्या होगा? एवरेज आपको ज्ञात करनी है, टोटल नंबर अपॉन नंबर ऑफ मेंबर, ठीक है, या फिर नंबर आप कह सकते हो जो टोटल नंबर होते हैं, योग आपको ऊपर करना है, ठीक है। जो टोटल नंबर होते हैं वो आपको नीचे नीचे लिखने हैं और टोटल नंबर का योग जो होगा वो ऊपर लिखना है। तो टोटल नंबर कितने हैं, यानी पाँच व्यक्ति थे, तो बटा में पाँच आ गया और टोटल योग कितना होगा इन पांचों का, कितना होगा आपका दो सौ पचास। तो पंच पंजे पच्चीस आ जाएगा, जीरो की जीरो आ जाएगी, तो पचास जो है एवरेज आपकी निकलेगी, कितनी कितनी निकलेगी, पचास आपकी एवरेज। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन नंबर उनतालीस है, सिक्स बटा y square minus two equal to zero. तो इसे कैसे सॉल्व करोगे, वाई टू को सीधा यहाँ मल्टीप्लाई आपका हो जाएगा, तो ये आपका क्या बन जाएगा, ये आपका बन जाएगा six minus two y square equal to zero. Six आपका यहाँ चला जाएगा, यहाँ छः आ जाएगा, वाई टू यहाँ रहेगा, दो आपका यहाँ था नीचे चला जाएगा, ये आपका दो आ जाएगा, फिर दो से कट जाएगा, ये तीन आ जाएगा, तो कितनी ये आपकी वैल्यू कितनी आएगी, वाई स्क्वायर इक्वल टू तीन, ठीक है, वाई स्क्वायर इक्वल टू तीन। यहाँ आपका अंडर स्क्वायर है, ये दूसरी साइड चल जाएगा तो अंडर रूट बन जाएगा, तो वाई कितना हो जाएगा आपका अंडर रूट तीन। तो ऑप्शन नंबर ए जो है सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है लॉग ए लॉग टू, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है, आर्मी जीडी में ये क्वेश्चन नहीं आते। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है, ये क्वेश्चन अजीब सा क्वेश्चन है, एक सम अष्टभुज में दो कोणों के बीच कितना, दो भुजाओं के बीच का कोण कितना होता है। सम अष्ट मेरे ख्याल से आठ भुजाओं का जो कोण होता है उसके बीच जो दो भुजाएं होती हैं उनके बीच का कोण कितना होता है, तो कितने डिग्री का होता है, ये आपका 135 डिग्री का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन नंबर बतालीस है, तीन लाख उनहत्तर हजार छह सौ चौंसठ का वर्गमूल होता है, तो 608 का वर्गमूल होता है आपका तीन लाख उनहत्तर हजार छह सौ चौहत्तर छह सौ चौंसठ। पाँच सौ चार का वर्गमूल होता है दो लाख चौरावन हजार सोलह। फिर आपका आता है नौ सौ आठ, नौ सौ आठ का वर्गमूल होता है आपका आठ लाख चौबीस हजार चार सौ चौंसठ। फिर आपका आता है सात सौ आठ, सात सौ आठ का वर्गमूल होता है पाँच लाख एक हजार दो सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका आता है क्वेश्चन नंबर बतालीस है, तीन लाख उनहत्तर हजार छह सौ चौतालीस किसका वर्गमूल होता है, तो तीन लाख उनहत्तर हजार छह सौ चौहत्तर जो होता है वो छह सौ आठ का वर्गमूल होता है। फिर आपका आता है पाँच सौ चार, पाँच सौ चार का वर्गमूल होता है दो लाख चौरावन हजार सोलह। फिर आपका आता है नौ सौ आठ, नौ सौ आठ का वर्गमूल होता है आठ लाख चौबीस हजार चार सौ चौंसठ। फिर आपका आता है सात सौ आठ, सात सौ आठ का वर्गमूल होता है पाँच लाख एक हजार दो सौ चौंसठ। तो सबके इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट आपको सॉल्व करना है, इसको आपको बदलना है, चार सौ चौतालीस वटा छः सौ उनतीस।
इसे आप दो से काटोगे, तीन से काटोगे, चार से काटोगे, पाँच से काटोगे तो बहुत लंबा जाएगा और आपसे कटेगा भी नहीं, ठीक है। सीधा ऑप्शन पर डिपेंड चलते हैं। ऑप्शन आता है ग्यारह बटा सत्रह, ग्यारह से काटोगे तो एक सौ चार सौ चौतालीस जो आपका ग्यारह से नहीं कटता, तो ऑप्शन नंबर ए हो ही नहीं सकता। तो ऑप्शन नंबर बी में भी आपका ग्यारह, तो ग्यारह से आपका चार सौ चौतालीस नहीं कटता। बारह की बात लेते हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो बारह जो है वो चार सौ चौतालीस से कट जाता है। कैसे आपका चार सौ चार सौ चौतालीस बारह, बारह तो छत्तीस सौ के होते हैं, ये आपका कट गया, कितना आ गया आठ छः नीचे आ गया। यहाँ से कैरी करके हमने चार ले लिया। और बारह सतह कितने होते हैं, बारह सतह आपके चौरासी होते हैं, ठीक है। चौरासी से चौरासी कट गया आपका, तो बारह सैंतीस, बारह सैंतीस कितने होते हैं, चार सौ चौतालीस होते हैं। तो सैंत बारह जो है वह चार सौ चौतालीस से कट गए, तो ऑप्शन नंबर सी इसका होगा, क्योंकि तेरह से भी आपके चार सौ चौतालीस है वो नहीं कटने वाले हैं। और ऑप्शन नीचे जो है वो दोनों के सेम है, सत्रह सत्रह जो है दोनों के सेम है, तो ऑप्शन नंबर सी इसका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका सिंपल सा ये क्वेश्चन है, एक पिता अपने पुत्र से दो गुना बड़ा है, बीस वर्ष पहले पिता अपने पुत्र की आयु से बारह गुना बड़ा था, तो पिता की वर्तमान आयु आपको ज्ञात करनी है। सिंपल सा है, पुत्र की आयु हमने एक्स मान ली और पिता की आयु कितनी मानेंगे, दो एक्स मान लेंगे, क्योंकि दो गुना थी। फिर बीस वर्ष पहले माइनस दोनों में बीस बीस कर दो। फिर बोलता है कि अब जो है पिता की आयु पुत्र से बीस वर्ष पहले कितना थी, बारह गुना बड़ी थी। तो ये बारह गुना जो है किसमें हम मल्टीप्लाई करेंगे, या हम पुत्र की आयु में मल्टीप्लाई करेंगे। दोनों की आयु हमें जो है वो बराबर करनी है, ठीक है। ये दोनों बराबर होगी, अब बराबर होगी, ठीक है। अब इन्हें सॉल्व कर लो, ये आपका कितना आएगा, बारह एक्स आ जाएगा, यहाँ पे आपका कितना बचेगा, ये आपका दो सौ बारह दूनी चौबीस, दो सौ चालीस, यहाँ आपका कितना आएगा दो एक्स माइनस बीस, यहाँ प्लस है, यहाँ प्लस है, ये दोनों दूस, एक दूसरी साइड जाएंगे तो कितने हो जाएंगे, माइनस हो जाएंगे, तो आपका दस एक्स बन जाएगा। फिर यहाँ माइनस है, यहाँ ये माइनस है, दूसरी साइड जाएगा तो प्लस का हो जाएगा, तो दो सौ चालीस माइनस बीस, तो कितने बन जाएंगे, ये आपके दो सौ बीस, दो सौ बीस बन जाएंगे। तो यहाँ से जीरो जीरो कट जाएगा, एक्स की वैल्यू कितनी जाएगी आपके पास, एक्स की वैल्यू आपके पास बाईस आ गई, ठीक है। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई, बाईस आपके पास आ गई। और वर्तमान में है हमने जो आयु मानी थी वो कितनी मानी थी, पुत्र की एक्स मानी थी और पिता की कितनी मानी थी, दो एक्स मानी थी। तो एक्स की वैल्यू कितनी है हमारे पास, बाईस है, यानी पुत्र की आयु कितनी है, बाईस है, और पिता की आयु कितनी होगी, बाईस गुणा दो, चौतालीस जो है इसका सही आंसर रहेगा। तो ऑप्शन नंबर सी चौतालीस इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ देख लें, ठीक है, इसे मैं ऊपर करता हूँ। रेणुका अपने घर से चलना शुरू करती है, पहले वह पश्चिम की ओर जाती है। यहाँ आप बना ले उत्तर, ये दक्षिण है, ये आपका पूर्व है, ठीक है, ये आपका पूर्व है, ये आपका पश्चिम है। कहाँ शुरू करती है, ये उसका घर है, ठीक है, ये बड़ा बना देता हूँ। फिर वह जो है पश्चिम की ओर चलती है, कितनी किलोमीटर चलती है, ये तीन किलोमीटर चल ली, ठीक है, कितने, तीन किलोमीटर ये चल ली। फिर बोलता है वो उत्तर की ओर जाती है, तो उत्तर कितना होगा, ऊपर की ओर आपका होगा। तो ऊपर उत्तर की ओर कितनी किलोमीटर चलती है, उत्तर की ओर ये चार किलोमीटर चलती है, ठीक है, कितने, चार किलोमीटर यहाँ से चली। तो रेणुका जो है अपने घर से कितनी दूरी पे है। अब आपको ऑप्शन पर डिपेंड करता है किस तरह से आपको ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। वैसे यहाँ पर देखो तो एक यहाँ आपका उत्तर आता है, ठीक है, ऊपर की साइड आपका उत्तर आता है और यहाँ से पूछा हुआ है कि अब वो किस दिशा में है, ठीक है, अपने घर से पूछा हुआ, ठीक है, ये उसका घर है, कुछ दिशा में है, ठीक है, ये इस दिशा में है, ठीक है, वो जो है वो इस दिशा में एरो में है, ठीक है, ऐसे एरो बन रहा है। तो ये कौन सी दिशा है, ये आपकी पश्चिम, ठीक है, यहाँ पर आपकी पश्चिम है, इस साइड आपकी पश्चिम थी, इस साइड उत्तर है, उत्तर पश्चिम है, ठीक है, वो कौन साइड में है, ये आपकी उत्तर पश्चिम है। यहाँ ऑप्शन क्या है, उत्तर पश्चिम, ऑप्शन नंबर डी है। अब ये करके बता देता हूँ कैसे आपका पाँच आएगा, कैसे आपका आएगा। अब आपको पता लग गया कि उत्तर पश्चिम ये कैसे आया, ठीक है। अब आपको सॉल्व कर देता हूँ, इस तरह से ये आपका बना, ठीक है, ये कौन सा कोण बना या फिर कौन सी त्रिभुज बनी, ये आपकी समकोण त्रिभुज बनी। ये आपकी एच होती है, ये आपकी बी होती है और ये आपकी क्या होती है, ये आपकी डी होती है। और यहाँ पर आपका उत्तर था, यहाँ आपका दक्षिण था, यहाँ आपका पूर्व था, यहाँ आपका पश्चिम था। और ये दिशा में तीन किलो, ये आपका कितना है, ये जो एच जो है आपके पास कितना दिया हुआ है, एच आपके पास जो दिया हुआ है वो चार किलोमीटर दिया हुआ है। और बी जो आपके पास दिया हुआ है कितना, ये बी जो दिया आपको तीन किलोमीटर दिया हुआ है। अब ये डी आपको यानी आपको कर्ण जो है वो डी ज्ञात करना है और इसका फार्मूला क्या होता है, डी इक्वल टू सबका under root V square plus H square, ठीक है, ये इसका फार्मूला होता है। अब दोनों में वैल्यू पुट कर दो, यहाँ कितना था बी आपके पास कितना था, बी आपके पास था तीन, तीन का स्क्वायर प्लस एच आपके पास कितना था चार का स्क्वायर, ठीक है, तीन का स्क्वायर कितना होता है नौ होता है, प्लस चार का स्क्वायर कितना है सोलह होता है, दोनों को प्लस करोगे कितना आएगा पच्चीस, ठीक है, पच्चीस अंडर रूट, पच्चीस under root D equal to आप कितना आ गया अंडर रूट पच्चीस, ठीक है, और अंडर रूट पच्चीस आ गया तो इसे अंडर रूट हटाओगे तो पच्चीस जो होता है किसका स्क्वायर होता है, पच्चीस होता है पाँच का, पाँच का स्क्वायर होता है, अंडर रूट से अंडर रूट आपका कट गया, ठीक है, अंडर रूट से अंडर रूट आपका कट गया और डी कितना आ गया, डी आपके पास आपका पाँच आ गया, तो पाँच जो है इसका सही आंसर रहेगा, ना कि तीन, ठीक है, तीन इसका सही आंसर नहीं रहेगा, क्योंकि पूछा है तो रेणुका अपने घर से कितनी दूरी पर है, रेणुका ऐसे चली, ऐसे चली और ऐसे चली, तो रेणुका का घर यहाँ था, यहाँ से दूरी पूछी हुई थी, ठीक है, ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में आता है।